IndiaTV YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
अब अंतरिक्ष से आई आज की बड़ी खबर। आज अमेज़न कंपनी के चेयरमैन और दुनिया के सबसे अमीर बिजनेसमैन jeff bezos space यात्रा करके धरती पर लौट आए हैं। करीब 11 मिनट की स्पेस यात्रा में jeff bezos 107 किलोमीटर की ऊंचाई पर गए थे। पिछले एक हफ्ते में स्पेस की इस दूसरी यात्रा से यह तय है कि अब space tourism के रास्ते भी खुल गए हैं। jeff bezos की यात्रा को ऐतिहासिक बनाने के पीछे भारत की एक बेटी का भी बहुत बड़ा रोल है।
अंतरिक्ष की इस उड़ान की पूरी दुनिया में चर्चा है, क्योंकि दुनिया के सबसे अमीर बिजनेसमैन jeff bezos अपनी स्पेस यात्रा के सपने को पूरा कर चुके हैं। लेकिन आपको नहीं मालूम होगा कि इस उड़ान में भारत की एक बेटी का भी सपना साकार हो गया। जिस स्पेसक्राफ्ट में बैठकर दुनिया के सबसे अमीर बिजनेसमैन jeff bezos space यात्रा पर निकले थे, उस रॉकेट को बनाने में भारत की बेटी संजल गावंडे का बहुत बड़ा रोल है। संजल मुंबई की रहने वाली हैं और jeff bezos की स्पेस कंपनी blue origin में इंजीनियर हैं। स्पेस यात्रा पर गए इस न्यू शेफर्ड रॉकेट को 13 इंजीनियर्स की टीम ने बनाया है, जिसमें संजल सिस्टम इंजीनियर के तौर पर काम कर रही थी। एक सिस्टम इंजीनियर होने के नाते स्पेसक्राफ्ट के अंतरिक्ष में टेक ऑफ करने से लेकर लैंडिंग तक के हर फंक्शन में संजल गावंडे का रोल बहुत बड़ा रहा। यानी आज भारत की एक बेटी की वजह से अंतरिक्ष की ये उड़ान और आसान हो गई।
इस कंपनी की ओर से न्यू शेपर्ड कंपनी की मशीन डिजाइन करने जा रही है, उसको मेंबरशिप दी गई है।
शेपर्ड।
किस तरह से आपने उसको ये सफलता दिलाने में मदद की है?
सफलता देने में मदद ऐसा है कि उसका जो अचीवमेंट का टारगेट था अचीवमेंट करने का, तो वो जो था तो इधर से ही था। मैकेनिकल इंजीनियर कोर्स उसके लिए उसने किया। उसके बाद में एमएस जाने का है, एमएस करने के लिए उसने अमेरिका चूज की। हमको कुछ तो भी मांगता है, तो उधर से वो हर टाइम ट्राई करती थी कि एरोस्पेस के अंदर जाने के लिए कौन सा रास्ता है, वो रास्ता हमेशा चूजती रही।
सबसे पहले स्पेस की इस यात्रा के बारे में समझ लीजिए। कहने को तो ये सिर्फ 10 मिनट 20 सेकंड की स्पेस यात्रा थी, लेकिन इसमें खतरे की संभावना भी हर पल बनी हुई थी। इस 10 मिनट और 20 सेकंड वाली स्पेस यात्रा में स्पेसक्राफ्ट 3,51,000 फीट यानी करीब 107 किलोमीटर की ऊंचाई पर गया।
I want to thank a few people.
मैं लोगों का शुक्रगुजार हूं, सबसे पहले सभी इंजीनियर्स का जिन्होंने ये स्पेसक्राफ्ट बनाया। ये एक बहुत बड़ी टीम थी जिसने कई सालों तक बहुत मेहनत की और बहुत शानदार काम किया है। टीम ने बहुत भरोसेमंद, अच्छे डिजाइन वाला व्हीकल बनाया है।
Many years, and they have done an job.
अब जरा उन लोगों से भी मिल लीजिए जो आज jeff bezos की ऐतिहासिक स्पेस यात्रा का हिस्सा बने हैं। अमेजॉन कंपनी के मालिक jeff bezos के भाई mark bezos के अलावा 18 साल के स्टूडेंट ओलिवर डिमन और 82 साल की वैली फंक शामिल हैं, जिन्होंने सबसे ज्यादा उम्र में अंतरिक्ष में जाने वाली महिला का रिकॉर्ड बनाया है। jeff bezos अपनी टीम के साथ स्पेस की कार्मन लाइन से 7 किलोमीटर और ऊपर गए थे। इंटरनेशनल लेवल पर पृथ्वी से 100 किलोमीटर ऊपर स्पेस की सीमा मानी गई है, जिसे कार्मन लाइन कहा जाता है। हालांकि इससे पहले पिछले हफ्ते रिचर्ड ब्रैनसन की टीम 86 किलोमीटर तक ही गई थी, लेकिन jeff bezos ने आज इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया। इस रिकॉर्ड को तोड़ने में स्पेस क्राफ्ट न्यू शेफर्ड का बहुत बड़ा रोल है। blue origin का न्यू शेफर्ड रॉकेट VTVL यानी vertical take off vertical landing तकनीक पर काम करता है। इस तकनीक में रॉकेट जिस तरह ऊपर जाता है, ठीक उसी तरह से कंट्रोल्ड और कम स्पीड से नीचे की ओर आता है। सिर्फ 4 मिनट में 3,51,000 फीट की ऊंचाई पर पहुंचने के बाद कुछ सेकंड के अंदर कैप्सूल रॉकेट से अलग हो गया और नीचे की ओर आने लगा। करीब 6000 फीट की ऊंचाई पर कैप्सूल में लगे पैराशूट का पहला सेट खुल गया और करीब 3000 फीट पर पैराशूट का दूसरा सेट भी खुल गया। इसके महज 2 मिनट के अंदर कैप्सूल की सेफ लैंडिंग हो गई। यह देखने में आपको बहुत आसान लग रहा होगा, लेकिन इस स्पेस यात्रा में खतरा हर पल बरकरार था, क्योंकि VTVL technique में नीचे की ओर आते समय रॉकेट की स्पीड को काबू करना सबसे बड़ा चैलेंज था। लैंडिंग के वक्त छोटी से छोटी कमी बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। कुछ साल पहले चांद पर उतरते समय भारत के चंद्रयान 2 के लैंडर के मामले में एक छोटी सी चूक की वजह से पूरा मिशन फेल हो गया, लेकिन आज इस अंतरिक्ष की उड़ान में कोई चूक, कोई गलती नहीं हुई। सब कुछ तय प्लानिंग के साथ हुआ। स्पेस की यात्रा में अभी कई और उड़ानें बाकी हैं। आने वाले कुछ समय में एलन मस्क भी इस रेस में शामिल होने वाले हैं, लेकिन फिलहाल jeff bezos की इस स्पेस यात्रा की चर्चा पूरी दुनिया में चल रही है।
वक्त एक ब्रेक का है, आगे वक्त हेडलाइंस का।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India TV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें IndiaTV के साथ।